Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं तैयारी पूरे ज़ोरों शोरों से चल रही होगी और अगले एक महीना दोस्तों अपने आप को आपने बचा करके रखना है, बाहर नहीं जाना है ज़्यादा, ठीक है। किसी भी तरह से आपको कोई डिजीज़ जो है, देखो कोरोना तो चल ही रहा है, उसके अलावा और बहुत सारी बीमारियां चल रही हैं, सीज़न चेंज हो रहा है, वायरल फैल रहा है नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। मैं खुद वायरल का शिकार जो है हो चुका हूँ, सारी की सारी एनर्जी ख़त्म हो जाती है, तीन चार दिन ख़राब हो जाते हैं, कोई फ़ायदा नहीं होता, सारा तैयारी में ब्रेकेज सा एक आ जाता है। तो कोशिश आपने ये करनी है कि हेल्दी फूड खाएं, बाहर का खाना मत खाएं इन दिनों में, बिल्कुल भी बाहर मत जाएं। जो आपके कोविड के टाइम के जो हाइजीनिक चीज़ें हैं वो मेंटेन करनी है, जो आपको हाइजीन स्टैंडर्ड्स जो मेंटेन करने हैं वो करें, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है अगर किसी भी तरह की प्रॉब्लम हमको आ जाती है, ठीक है। तो MCQs on Indian polity discuss करेंगे और इस पर्टिकुलर लेक्चर में मेनली हम एमसीक्यूज कवर करेंगे related to the schedules in the Indian constitution and by the end of the lecture आपके शेड्यूल्स जो हैं वो ऑन टिप्स हो जाएंगे, शेड्यूल्स आपके सारे के सारे रिवाइज हो जाएंगे, अच्छे से लर्न हो जाएंगे, ठीक है। तो बड़े ध्यान से चलना है, ठीक है। क्वेश्चन आएगा, पहले खुद से रिवाइज करके करने की कोशिश करनी है, उसके बाद आंसर हम आपको दिखाएंगे और डिटेल में दिखाएंगे। पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि कौन सा शेड्यूल है इंडियन constitution का जो नेम्स ऑफ द स्टेट और यूनियन टेरिटरीज और उनका टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन के बारे में बताता है। जितनी भी आपके स्टेट्स हैं, जितनी भी आपकी यूटीज हैं, उनके नाम और उनकी टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन जो है उस पर्टिकुलर शेड्यूल में मेंशन्ड है। तो वो कौन सा शेड्यूल है? A B C D. Easy question, it's a Sunday treat question, ठीक है। संडे किसी का खराब ना हो इसीलिए इसको डाला जाता है, संडे ट्रीट क्वेश्चन हम इसको कहते हैं। तो आंसर इस केस में क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, फर्स्ट शेड्यूल, ठीक है। एक बार फर्स्ट शेड्यूल को देख लेते हैं। तो ये है आपका फर्स्ट शेड्यूल। फर्स्ट शेड्यूल में दो पार्ट्स हैं। सबसे पहले name of the states and their territorial jurisdiction and second is the name of the union territories and their territorial and their extent या टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन जो भी आप कह सकते हो। स्टेट और उनकी टेरिटरी, यूटीज और उनकी टेरिटरी। और अगर हम आर्टिकल वाइज देखें तो फर्स्ट एंड फोर्थ आर्टिकल में इनसे रिलेटेड जो है आपको constitution में मिलता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि जो सेकंड शेड्यूल है इंडियन constitution का, उसमें प्रोविजंस हैं related to the emoluments, allowances, privileges of which of the following. इनमें से किसके अलाउंसेस, प्रिविलेजेस और सैलरीज एटसेट्रा जो है, perks and benefits etcetera listed है सेकंड शेड्यूल में। President of India, speaker of legislative assembly in states, legislative assembly का speaker, council of minister, governor of state, options A one two three four, B one two and four, C one three and four and D is one and four only, ठीक है। President, speaker of legislative assembly, parliament की बात नहीं हो रही, लोकसभा की बात नहीं हो रही, स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली की बात हो रही है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और गवर्नर ऑफ स्टेट, ठीक है। देखो ऑप्शन वन तो सब में अवेलेबल है, यानी कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया तो है ही है, ठीक है जी। उसके बाद आप अगर ऑप्शन ध्यान से देखो तो स्पीकर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे कि स्पीकर ऑफ लोकसभा होता होगा या स्पीकर ऑफ राज्यसभा होता होगा, स्पीकर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं होता होगा, ठीक है। पर बच्चे speaker of legislative assembly in states भी जो है उसकी एमोल्यूमेंट्स, अलाउंसेस, प्रिविलेजेस वगैरह भी इसके अंडर है, तो सेकंड ऑप्शन भी सही है। तो आप इसमें जिसमें टू नहीं है उसको एलिमिनेट कर दो, ठीक है। उसके बाद governor of state, governor of state भी है, ठीक है, उस, वो भी सेकंड शेड्यूल में आता है। तो ए और बी में से अब आपको पता होना चाहिए कि थ्री है या नहीं। तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो है वो सेकंड शेड्यूल में नहीं है, इसीलिए आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी आपका हो जाएगा, ठीक है। एक बार सेकंड शेड्यूल को देख लेते हैं। तो सेकंड शेड्यूल के अगर आप प्रोविजंस देखोगे तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कवर हो गया, ये याद होनी चाहिए, नौ की नौ याद होने चाहिए, पूछे जाते हैं। प्रेसिडेंट और गवर्नर, ठीक है, याद हो गए इजीली, ज्यादा मुश्किल नहीं है। लोकसभा का स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर दोनों, लोकसभा का speaker as well as deputy speaker, Rajya Sabha का chairman as well as deputy chairman. अब एक चीज यहां पर समझने की कोशिश कर लो भैया, यहां पर कहीं पर भी मेंशन वर्ड वाइस प्रेसिडेंट नहीं है, ठीक है, क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट को जो सैलरी या अलाउंसेस जो सब मिलता है वो एज अ वाइस प्रेसिडेंट नहीं मिलता, वो as a chairman of the Rajya Sabha मिलता है। अगर वाइस प्रेसिडेंट किसी कंडीशन में प्रेसिडेंट की पोस्ट के ऊपर आता है, प्रेसिडेंट छुट्टी पर है, प्रेसिडेंट किसी मेडिकल लीव पर गया है, कोई भी कारण है, तो उस केस में वाइस प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंट की सैलरी, अलाउंसेस, एमोल्यूमेंट्स मिलेगी। तो vice president as a individual vice president की पोस्ट के लिए कोई अलग से सैलरी नहीं है, वो सारा चेयरमैन की चेयरमैन ऑफ राज्यसभा के अंडर ही आ जाता है। तो एग्जामिनर कंफ्यूज करने के लिए डाल देगा कि भाई वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है, तो उस केस में नहीं होगा क्योंकि चेयरमैन ऑफ राज्यसभा लिखा होना चाहिए वहां पर, ठीक है। तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हो गया, गवर्नर हो गया, लोकसभा का speaker as well as deputy speaker हो गया, राज्यसभा का chairman as well as deputy chairman हो गया, speaker and deputy speaker of the legislative assembly of the state, ठीक है, speaker and deputy speaker legislative assembly विधानसभा का भी आ गया, chairman and deputy chairman of legislative council of states, Jin states में लेजिस्लेटिव काउंसिल्स हैं, हालांकि सारी स्टेट्स में नहीं है, जिन स्टेट्स में हैं उन स्टेट्स के चेयरमैन एंड डेप्यूटी चेयरमैन भी जो है इसमें आते हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज, हाई कोर्ट के जज and controller and auditor general of India. तो इतना मुश्किल है नहीं याद करना। President, governor, speaker, deputy speaker of parliament, speaker, deputy chairman, deputy chairman of Rajya Sabha, ठीक है, speaker, deputy speaker of legislative assembly, chairman, deputy chairman of legislative council, जज ऑफ हाई कोर्ट, जज of supreme court, controller and auditor general. आसान सी बात है। और ये सारे इनसे रिलेटेड आर्टिकल्स हैं जो constitution में है, ये थोड़े से इंपॉर्टेंट है इसीलिए इनको ब्रीफली दिखा रहा हूँ। आर्टिकल 59 में कंडीशंस ऑफ प्रेसिडेंट ऑफिस है। आर्टिकल 69 में वाइस प्रेसिडेंट जब प्रेसिडेंट कितना एक्ट करेगा, ऑलराइट।
आर्टिकल 75 है related to provisions as ministers. 97 में है salaries and allowances of chairman and deputy chairman and speaker and deputy speaker. Article 125 में सैलरीज हैं सुप्रीम कोर्ट के जजेस की, ठीक है। आर्टिकल 148 में controller and auditor general of India से रिलेटेड प्रोविजन है, वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, याद होना चाहिए आर्टिकल 148। आर्टिकल 125 भी इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। 97 भी इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। Article 158 conditions of the office of governor important है, याद करना है। 164 other provision to as to minister, यहाँ पर स्टेट मिनिस्टर्स की बात हो रही है। आर्टिकल 186 में salaries and allowances, speaker and deputy speaker and chairman and deputy chairman of state legislative assemblies की बात हो रही है, ठीक है। स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, पार्लियामेंट की तो पीछे बात हो चुकी है। सैलरीज ऑफ हाई कोर्ट जजेस आर्टिकल 221 इंपॉर्टेंट है, याद करना है आपने, ओके। चलिए next question, third question. The third schedule of the Indian constitution provides for the forms of oath and affirmation of which among the following. जब भी कोई संवैधानिक पोस्ट के ऊपर आता है तो उसको ओथ लेनी पड़ती है, तो उस ओथ के फॉर्म्स, कुछ पोस्ट्स के फॉर्म्स जो हैं आपके थर्ड शेड्यूल के अंडर मेंशन्ड है, तो वो कौन सी कौन सी पोस्ट है, ठीक है। Candidate for election to parliament and state legislature, जो पार्लियामेंट या स्टेट लेजिस्लेचर का इलेक्शन लड़ना चाहता है, गवर्नर या फिर जज of high court. Options 1 and 3, 2 and 3, 3 only और 2 ओनली। बताइए थर्ड शेड्यूल में आंसर यहां पर होगा आपका ऑप्शन ए, गवर्नर का नहीं है, ठीक है, गवर्नर का नहीं है, 2 वाले ऑप्शन कैंसिल हो जाते हैं, ठीक है। देख लेते हैं एक बार, ये आपका थर्ड शेड्यूल है, तो थर्ड शेड्यूल में किन किन के फॉर्म्स आते हैं, यूनियन मिनिस्टर्स के, जो भी लोकसभा से या राज्यसभा से पार्लियामेंट से बेसिकली सिलेक्ट होकर मिनिस्टर बनेंगे। फॉर एग्जाम्पल जब अमित शाह होम मिनिस्टर बने होंगे, यूनियन मिनिस्टर बने हैं, तो उनको उन्होंने इस वाले फॉर्म से ओथ लिया होगा। उसके बाद the candidate for election to the parliament, कोई भी कैंडिडेट पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ना चाहता है, ठीक है, तो उसको ये साइन करना पड़ेगा, अगर ये ओथ लेना पड़ेगा। एंड अगर स्टेट लेजिस्लेचर के इलेक्शन भी लड़ना चाहता है तब भी। Member of parliament, member of parliament कोई एमपी बनकर के आता है, जैसे अमित शाह 2019 में पहली बार एमपी बनकर के आए, तो जब वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने तब उन्हें ये वाला ओथ लेना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट के जज, ठीक है जी, सुप्रीम कोर्ट के जज हो जाएंगे आपके। उसके बाद the controller and auditor general of India, CAG आ जाएगा आपका। एक सेकेंड दीजिएगा मुझे।
हम्म, यहाँ पर ना एक पॉइंट मिसिंग है, नाइन्थ पॉइंट आएगा। Ninth point is for the जजेस ऑफ हाई कोर्ट। मैं वही चीज़ चेक कर रहा था कि इसमें नाइन्थ पॉइंट, नाइन्थ पॉइंट क्यों नहीं आया है, तो वो शायद किसी वजह से, अ, यहाँ पर, अ, लिखना रह गया है। सो द जजेस ऑफ हाई कोर्ट, तो हाई कोर्ट के जजेस की भी जो ओथ, अ, होगी वो भी आपकी इसके अंडर आएगी। ऑलराइट, तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस, ऑलराइट, उसके बाद स्टेट के ministers, union ministers as well as state ministers and the members of the state legislature. Alright, तो ये आपने अच्छे से याद कर लेना है। नौ ऐसे forms of oath and affirmation यहाँ पर अवेलेबल है। चलिए उसके बाद फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स्थ शेड्यूल को फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। इसके ऊपर मैंने क्वेश्चन नहीं बनाया, पर मैंने आपको सैंपल दिखा दिया कि किस तरह से क्वेश्चन बनेगा। तो सीधा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि which schedule of the Indian constitution provides for the allocation of seats in the Rajya Sabha to the states and the union territories. तो आंसर हो जाएगा फोर्थ शेड्यूल। आप सब जानते हैं कि इंडिया में जो स्टेट्स हैं, राज्यसभा में जो मेंबर आते हैं वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली चुन करके भेजती है, ठीक है, और हर स्टेट के अलग नंबर ऑफ राज्यसभा सीट्स मिली हुई हैं, ठीक है। यूपी के पास अलग है, सिक्किम के पास अलग है। यूनाइटेड स्टेट्स जैसा सिस्टम नहीं है हमारे यहाँ पर। यूएस में क्या है, हर स्टेट के पास दो सीट्स होती हैं सेनेट के अंदर। हमारे यहाँ पर according to the size of the state, that is the territorial size as well as the population of the state के ऊपर हम डिटरमाइन करते हैं कि कितनी सीट्स जो है किस स्टेट को मिलेंगी, ठीक है। तो ये जो एलोकेशन ऑफ सीट्स है राज्यसभा में according to the size and population, इसके बारे में कहां पर लिखा हुआ है, फोर्थ शेड्यूल के अंडर लिखा हुआ है। उसके बाद फिफ्थ शेड्यूल ये हमने पहले भी डिस्कस किया था सोशल सिक्योरिटी के लेक्चर नंबर, अ, नाइन के अंडर, अ, या एट के अंडर हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है फिफ्थ शेड्यूल को। तो इसमें provisions relating to administration and control of scheduled area and scheduled tribes, fifth schedule. Sixth schedule जो है वो भी, अ, जो है आपका administration and control of scheduled areas and tribal areas ही है, लेकिन सिक्स्थ शेड्यूल स्पेसिफिकली चार स्टेट्स के ऊपर फोकस करता है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। ये भी हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था सोशल सिक्योरिटी का जो एट्थ लेक्चर था, उसमें मैंने आपको एक क्वेश्चन दिखाया था कि किस तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which of the following state is covered under sixth schedule, ठीक है। चार स्टेट्स के नाम दे देंगे, उनमें से एक स्टेट नहीं होगी, ठीक है। चलो Alright, now the fourth question, arrange the following list of the seven schedule in the decreasing order of the number of subjects in each list. अब सेवन शेड्यूल पहले तो आपको पता होना चाहिए, सेवन शेड्यूल में क्या है, division of subjects, division of power, ठीक है, डिवीजन ऑफ सब्जेक्ट हो रहा है between centre and state government. तीन लिस्ट है, union list, state list, concurrent list. Union list में वो सब्जेक्ट है जिनके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट कानून बना सकती है, केंद्र सरकार कानून बना सकती है। स्टेट जिनके ऊपर स्टेट गवर्नमेंट, कॉन्करेंट जिसके ऊपर union as well as state दोनों बना सकती है। तो सवाल क्या पूछा जा रहा है कि ज्यादा जो विषय हैं, ज्यादा जो सब्जेक्ट हैं वो किस लिस्ट में है और उसी ऑर्डर में आपको इंक्रीज करना है, सबसे ज्यादा फिर उससे कम फिर सबसे कम सब्जेक्ट जिस लिस्ट में है। तो बताइए किस लिस्ट में सबसे ज्यादा है और फिर किस लिस्ट में उसके अकॉर्डिंगली कम यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, यूनियन लिस्ट में सबसे ज्यादा सब्जेक्ट है, उसके बाद स्टेट लिस्ट एंड उसके बाद कॉन्करेंट लिस्ट। ओके, तो ये आपका सेवन शेड्यूल है, तीन लिस्ट हैं। अगर आप देखो यूनियन लिस्ट में 98 सब्जेक्ट्स हैं, ओरिजिनली जब constitution बना था तब 97 थे। स्टेट लिस्ट में 59 सब्जेक्ट्स हैं, ओरिजिनली जब constitution बना था 66 थे। तो यहां पर से इंडिया के फेडरलिज्म के ऊपर सवाल उठता है, यहां पर इंडिया के फेडरलिज्म के ऊपर जो है सवाल उठना शुरू हो जाता है, क्योंकि हमने स्टेट से एक तरह से पावर्स जो है वो ले लिए। कॉन्करेंट लिस्ट में ओरिजिनली 47 थे, अब 52 हो गए। तो central government indirectly concurrent list, list में सब्जेक्ट बढ़ा करके स्टेट की पावर जो है वो कम कर रही है और अपनी पावर बढ़ा रही है। ऐसा जो है इंडिया के ऊपर, इंडियन फेडरलिज्म के ऊपर एक ब्लेम लगाया जाता है। ऑलराइट, चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे। With which amendment act Oriya was renamed as Odia? Oriya को रीनेम करके ओडिया कौन से अमेंडमेंट एक्ट ने किया? 92nd, 94th, 96th और 98th। इस तरह के अमेंडमेंट एक्ट्स कई बार पूछ लिए जाते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स इंपॉर्टेंट हैं, पता होने चाहिए, डायरेक्ट सवाल इनके ऊपर बन सकता है। तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंसर है आपका यहाँ पर ऑप्शन सी 96। फैक्चुअल क्वेश्चन है, इधर you know it और you don't know it. Okay, तो बात कर लेते हैं एट्थ शेड्यूल की। एट्थ शेड्यूल में क्या होता है, जो रिकॉग्नाइज्ड लैंग्वेजेस हैं, ठीक है, इसीलिए हम इनको शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस भी कहते हैं। तो हाल फिलहाल 22 लैंग्वेजेस हैं इंडियन constitution में प्रेजेंटली। जब ओरिजिनल constitution एनेक्ट हुआ था उस टाइम पर 14 होती थी। देखो ये भी पता होना चाहिए, कई बार इस तरह के सवाल भी एग्जामिनर कंफ्यूज कर सकता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में पूछ लेगा that the original constitution consisted of 14 scheduled languages, ठीक है, इस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं तो पता होने चाहिए, ठीक है जी। चलिए, तो कौन सी 22 लैंग्वेजेस है, 22 की 22 लैंग्वेजेस के नाम पता होने चाहिए, करने पड़ेंगे याद। असामीस, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, नेपाली भी है, कई बार बच्चे कहते हैं नेपाली क्यों होगी, ठीक है, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, ये भी याद रखना है, संथली, सिंधी, तमिल, तेलुगु एंड उर्दू।
ठीक है, ये लैंग्वेजेस आपको याद होनी चाहिए। पूछ लेंगे डायरेक्टली कि इनमें से कौन सी शेड्यूल्ड लैंग्वेज है या कौन सी शेड्यूल्ड लैंग्वेज नहीं है। अब एक चीज आपने नोटिस करी, एक जो कंफ्यूज क्वेश्चन सबसे ज्यादा कंफ्यूज करता है, इसके अंदर कहीं पर भी इंग्लिश नहीं है। ठीक है, यही एक सबसे बड़ा सवाल बन जाता है। एग्जामिनर सीधा पूछ लेता है कि क्या इंग्लिश एट्थ शेड्यूल में है, इंग्लिश एट्थ शेड्यूल में नहीं है, तो फंस जाओगे। जब 22 की 22 भाषाएं याद होंगी तो इस तरह की चीजें आपको पता चल जाएंगी। ठीक है, सिंधी जो था 21वीं अमेंडमेंट एक्ट से ऐड किया गया, कोंकणी और मणिपुरी और नेपाली सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से, बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथली को ऐड किया गया था नाइन्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट से, और ओरिया को रीनेम किया गया as Odia by the ninety six amendment act. Okay, तो स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना, इजीली हो जाएगा। चलिए next question, with which constitutional amendment act the ninth schedule was added to the constitution of India? Ninth schedule original constitution में नहीं था, तो इसको कौन से अमेंडमेंट एक्ट से constitution में ऐड किया गया? फर्स्ट, सेवेंथ, ट्वेंटी फोर्थ या फिर forty second? By which constitutional amendment act the ninth schedule was added to the constitution of India? Factual question है, आप इसको या तो आप अटेम्प्ट करोगे या तो आता होगा या नहीं आता होगा। ठीक है, तो आंसर इसमें है option A, first amendment act से इसको ऐड किया गया था। ठीक है, तो नाइन्थ शेड्यूल में है क्या वो भी देख लेते हैं। तो नाइन्थ शेड्यूल बेसिकली क्या कहता है कि ऐसे acts and regulation state legislature के जो लैंड रिफॉर्म्स से डील करते हैं या जमींदारी सिस्टम को एबॉलिश करने से डील करते हैं या कोई और मैटर जिसके ऊपर पा, जो पार्लियामेंट है वो इंपॉर्टेंट समझती है कि उस पर कानून बनाना जरूरी है, तो उन एक्ट्स को नाइन्थ शेड्यूल में डाला जा सकता है। नाइन्थ शेड्यूल बेसिकली उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा उन लॉज को। ठीक है, कि अगर कोई वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट हो भी रहा है लेकिन अगर नाइन्थ शेड्यूल के अंडर है तो फिर वो जुडिशियल स्क्रूटिनी से बच जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, आपने रिजर्वेशन ही दे रहे हो, अब कोई उठ करके कह देगा कि जी अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 50% जो है आप मैक्सिमम रिजर्वेशन दे सकते हो। ठीक है, अब किसी स्टेट में, तमिलनाडु जैसी स्टेट में रिजर्वेशन 68% तक पहुंच चुकी है, तो उन्होंने क्या किया, प्रोविजन को नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया कि भाई this is not available for judicial scrutiny. ठीक है, क्योंकि फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है ना, जो जिनको रिजर्वेशन नहीं मिल रही उनका फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, राइट टू इक्वल अपॉर्चुनिटी का, तो ताकि जुडिशियल स्क्रूटिनी ना हो सके इसलिए उसको नाइन्थ शेड्यूल में डाला जा सके। और ये फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट 1951 से लाया गया। लेकिन 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा कि अगर कोई भी लॉ नाइन्थ शेड्यूल में 24 अप्रैल 1973 के बाद डाला गया है तो वो जुडिशियल रिव्यू के लिए ओपन रहेगा। ये कौन सा साल था, ये कौन सा टाइम था? केशव नंदा भारती केस का टाइम था, जब बात हो गई थी बेसिक स्ट्रक्चर की, और बेसिक स्ट्रक्चर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो जुडिशियल ओवरव्यू है, जुडिशियल स्क्रूटिनी है, वो बेसिक स्ट्रक्चर है, ठीक है, आप उसको किसी भी तरह से जो है खत्म नहीं कर सकते। और नाइन्थ शेड्यूल वही चीज तो ट्राई कर रहा था, जुडिशरी की पावर्स कर्टेल करने की कोशिश कर रहा था। तो अगर दो अप्रैल 24 1973 के बाद कोई भी एक्ट, कोई भी कानून नाइन्थ शेड्यूल में इंसर्ट करते हैं, चाहे वो पार्लियामेंट है चाहे वो स्टेट लेजिस्लेचर है, तो सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है कि वो उसको फिर भी जुडिशियल रिव्यू कर सके, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट भी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। Which amendment act of the Constitution of India added the 10th schedule to the Constitution? 10th schedule कौन से अमेंडमेंट एक्ट से इंसर्ट किया गया? Options 42nd, 50, 44th, 52nd, 61st. Again same question है जैसा पिछला क्वेश्चन था। आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका option C. Option C is 52nd। Option C क्या है? 52nd अमेंडमेंट एक्ट से। टेंथ शेड्यूल के बारे में एक बार देख लेते हैं। तो इसमें प्रोविजंस हैं relating to disqualification of members of parliament and state legislatures on the ground of defection. Defection क्या होता है? अब फॉर एग्जांपल मेरे को टिकट मिली कांग्रेस पार्टी की, मैंने इलेक्शन लड़े कांग्रेस पार्टी के सीट से और मैं इलेक्शन जीत करके एमपी बन गया लोकसभा में, ठीक है। जब मैं लोकसभा में पहुंचा तो मैंने देखा कि सीटें तो ज्यादा भाजपा के पास हैं, ठीक है, सरकार तो बीजेपी की बनेगी। तो मेरे को लगा यार कांग्रेस में कांग्रेस का एमपी बन के क्या फायदा, जो सरकार बना रहे हैं उनका एमपी बनूंगा मैं, तो मैं पार्टी चेंज कर लेता हूं, कांग्रेस को छोड़ देता हूं और बीजेपी ज्वाइन कर लेता हूं। तो ये क्या हो गया, डिफेक्शन हो गया, ठीक है, पावर की तरफ बंदा भाग गया। तो इसके का, इसके लिए कानून बनाया गया कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो उससे उसकी सीट वापस ले ली जाएगी, ठीक है, इसीलिए इसको एंटी डिफेक्शन लॉ भी कहा जाता है। इससे रिलेटेड डिटेल में और भी बहुत सारे क्वेश्चंस देखेंगे जब हम एंटी डिफेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चंस देखेंगे, ठीक है। चलो एट्थ क्वेश्चन देखो। एट्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? The eleven schedule was inserted in the constitution of India by the constitution seventy third amendment act 1992। ठीक है जी, इलेवन शेड्यूल का अमेंडमेंट एक्ट आपको दे दिया। स्टेटमेंट टू कह रहा है कि eleven schedule of the constitution of India corresponds to article 243 W। Schedule दे दिया और आर्टिकल दे दिया, आपको बताना है कि कौन सा इनमें से स्टेटमेंट सही है, ठीक है जी। तो आंसर यहां पर क्या होगा, ध्यान से पढ़े, आपको पहले तो अमेंडमेंट एक्ट पता होना चाहिए और उसके बाद उसका जो आर्टिकल है वो भी पता होना चाहिए। तो आंसर इस केस में होगा आपका ऑप्शन ए वन ओनली, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, देख लेते हैं एक बार। दो शेड्यूल, इलेवन शेड्यूल और ट्वेल्थ शेड्यूल बहुत इंपॉर्टेंट है। Eleven schedule seventy third amendment act से आया था 1992 में and twelfth schedule seventy fourth amendment act से आया था 1992 में, ठीक है। जो इलेवन शेड्यूल था इसके लिए जो आर्टिकल है वो है 243G, ऑप्शन में था 243W, 243W eleven schedule का नहीं है, 243W ट्वेल्थ शेड्यूल का है, ठीक है, इसीलिए जो सेकंड स्टेटमेंट था वो गलत हो गया। अगर W की जगह G लिखा होता तो वो स्टेटमेंट भी सही होता और बोथ जो है करेक्ट हो जाता, ठीक है। तो ये एक चीज याद रखनी है। उनतीस ऐसे मैटर्स हैं जो आपको आपके इलेवन शेड्यूल में मिलेंगे। 29 मैटर्स यानी कि जिनके ऊपर जो लोकल पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं वो कानून बना सकते हैं, 29 सब्जेक्ट्स ऐसे हैं। और जो आपका ट्वेल्थ शेड्यूल है उसमें 18 मैटर्स हैं जिसके ऊपर म्यूनिसिपैलिटीज कानून बना सकती हैं, ये याद रखना है। 29 और 18। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि इलेवन शेड्यूल में कितने मैटर्स हैं और ट्वेल्थ में कितने हैं। जैसे ये क्वेश्चन मैंने यहाँ पर एक दिखाया है, इसमें डायरेक्ट पूछा गया है कि how many subjects are kept under the jurisdiction of panchayat in the eleven schedule. ठीक है, तो मैंने आपको भी इसका दिखाया, आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ऑलराइट, अब ये 29 सब्जेक्ट्स का भी आइडिया होना चाहिए, थोड़ा सा ब्रीफ आइडिया होना चाहिए। तो ये 29 सब्जेक्ट्स की लिस्ट जो है मैंने आपको प्रोवाइड कराई है, एक बार आप वीडियो को पॉज करें और इसको एक बार रीड कर लें, रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है, बस रीड कर लो कि थोड़ा सा माइंड में बैठ जाए, पूरी तरह से रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है। ये 29 सब्जेक्ट्स हैं। अगली वीडियो में जो ट्वेल्थ शेड्यूल के 18 सब्जेक्ट्स हैं वो भी दिखाऊंगा, इसी वीडियो में भी दिखा सकता था पर I don't did not want कि एक ही वीडियो में आपके दिमाग के ऊपर सारा स्ट्रेन आए। ठीक है, तो ये 29 सब्जेक्ट्स एक बार बस देख लो, पढ़ लो, हो जाएगा। चलो तो यहाँ पर इस वीडियो को एंड करेंगे। आपके 12 शेड्यूल्स जो हैं खत्म हो गए हैं। अब मुझे नहीं लगता कि अगर 12 शेड्यूल में से किसी भी तरह से क्वेश्चन आता है तो वो आपका गलत होना चाहिए। फिर भी कोई डाउट हो, कोई इंक्वायरी हो तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो, या आप व्हाट्सएप कर सकते हो nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर, या फिर आप मेल कर सकते हो shikshit at the rate Gmail dot com पर। ठीक है, बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर है, वो भी वीडियोज आप देख सकते हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.